दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि जिराप बड़ी से बड़ी खुंकार सिकारियों से आखिर बच जाते हैं क्योंकि यहाँ अपनी लंबी गर्दन और लंबी टांग की कारण ये इन खुंकार सिकारियों से अक्सर बच जाते हैं लेकिन यदि हम बात करें इनके बच्चों की तो या अक्सर इन खुंकार सिकारियों द्वारा मार दिये जाते हैं इस वीडियो क्लिप में आप देख रहे होंगे कि एक सेर्णी ने एक जिराप के बच्चे को पकल दिया है और वहां सेर्णी इस बच्चे को खीच कर दूर ले जाना चाहती थी लेकिन तभी जिराप वहां पर पहुंचाता है और अपने बच्चे को इस अवस्ता में देखकर वहां काफी कुछा भी होती है और वहाँ कुछ देर अपने बच्चे के पास रुक्ती भी है और फिर वहाँ से चले जाती है और सेर वहाँ पर एक बार दुबारा आकर उस बच्चे को खिचने लगता है और तभी वहाँ पर जिराप आकर उस सेर को फिर भगा देता है और लास्ट मी वहाँ बच्चा अपन पेरों पर खड़ा हुजा तो